नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel पे। आज है 9 अक्टूबर 2022 और आज की पहली पाली का पेपर railway group d का सफलतापूर्वक संपन्न हो चुका है। सभी जीके, जीएस, मैथ और रीजनिंग के सटीक क्वेश्चन आज के इस वीडियो में कराए जाएंगे। अगर आपका पेपर आगे की शिफ्टों में लगा हुआ है तो आप सभी के लिए आज की वीडियो का एनालिसिस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। चलिए शुरू करते हैं। तो आज की पहली पाली का पहला क्वेश्चन इस प्रकार से है, क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर था ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड जो कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। आर्कटिक और अटलांटिक महासागर के बीच कनाडा अटलांटिक द्वीप समूह के पूर्व में डेनमार्क राजशाही के अधीन एक स्वयंयत घटक देश है। वह क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। तो जो है ग्रीनलैंड सबसे बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा जो है विश्व का द्वीप है। अगला क्वेश्चन है, नुआखाई त्यौहार जो है कौन से भारतीय राज्य में मनाया जाता है? तो आपको बता दें नुआखाई त्यौहार जो है ये आपके उड़ीसा में मनाया जाता है। उड़ीसा में नुआखाई त्यौहार भारत में मुख्य रूप से पश्चिम उड़ीसा के लोगों द्वारा मनाया जाने वाला एक कृषि त्यौहार है और इस त्यौहार को मौसम के नए चावल का स्वागत करने के लिए मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट, शेक्सपियर ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? तो आपको बता दें सही उत्तर था कालिदास। महाकवि कालिदास को शेक्सपियर ऑफ इंडिया के रूप में जो है जाना जाता है। उनके लिखे गए अधिकतर ग्रंथ पौराणिक कथाओं पर आधारित होते थे। तो कालिदास, महाकवि कालिदास इसका राइट आंसर हो जाएगा। शेक्सपियर ऑफ इंडिया के नाम से महाकवि कालिदास को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, यक्षगान किस राज्य का नृत्य नाट्य है? तो बता दें यक्षगान जो है यह कर्नाटक राज्य का एक काफ़ी प्रमुख नृत्य नाट्य है। यक्षगान भारत के कर्नाटक राज्य का पारंपरिक नृत्य नाट्य है जो कि एक प्रशंसनीय शास्त्रीय पृष्ठभूमि के साथ किया जाने वाला एक अनोखा नृत्य रूप है। तो सही उत्तर हो जाएगा कर्नाटक। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो आपको बता दें एशियाई कोयल। एशियाई कोयल झारखंड जो कि एक भारत का राज्य है जिसकी राजधानी रांची है। इस राज्य की सीमाएं उत्तर में बिहार, पश्चिम में उत्तर प्रदेश एवं छत्तीसगढ़, दक्षिण में उड़ीसा और पूर्व में पश्चिम बंगाल को लगती हैं। इस राज्य का राष्ट्रीय पक्षी एशियाई कोयल है। तो राइट राइट आंसर हो जाएगा एशियाई कोयल। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किसने हुमायूं के मकबरे का निर्माण शुरू किया था? तो आपको बता दें किसने हुमायूं के मकबरे का निर्माण शुरू किया था, इसका राइट आंसर हो जाएगा हुमायूं के मकबरे का निर्माण जो है हाजी बेगम ने शुरू किया था। सही उत्तर हो जाएगा हाजी बेगम ने जो है हुमायूं के मकबरे का निर्माण शुरू किया था। इस इमारत की मुख्य इमारत जो है मुगल सम्राट है और मुगल सम्राट अकबर है और इसमें हुमायूं की कब्र सहित अन्य कई राजसी लोगों की जो कब्रें हैं स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पेरिस जो है किस शहर को कहा जाता है? तो आपको बता दें जयपुर। जयपुर इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का जो पेरिस है जयपुर शहर को कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा भारत का पेरिस जयपुर शहर को कहा जाता है। भारत का राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो आपको बता दें भारत का राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते जो है ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है। सही उत्तर हो जाएगा भारत का राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया। तो राइट आंसर मुंडकोपनिषद इसका सही उत्तर हो जाएगा। टिहरी बांध किस नदी पर स्थित है? तो आपको बता दें टिहरी बांध जो है ये आपका भागीरथी नदी पर स्थित है।
सही उत्तर हो जाएगा भागीरथी नदी। राइट आंसर भागीरथी नदी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, काराकोरम हाईवे किन दो देशों को आपस में जोड़ता है? तो आपको बता दें पाकिस्तान और चीन। पाकिस्तान और चाइना को काराकोरम हाईवे जो है पाकिस्तान और चीन को दो देशों को आपस में जोड़ता है। राइट आंसर हो जाएगा पाकिस्तान और चीन। अगला क्वेश्चन है, नीली क्रांति का संबंध किस उद्योग से है? तो आपको बता दें मछली उद्योग इसका राइट आंसर हो जाएगा। नीली क्रांति का जो उद्योग है ये मच नीली क्रांति का संबंध मछली उद्योग से है। मछली उद्योग इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का वायसराय कौन था? तो आपको बता दें लॉर्ड कैनिंग इसका सही उत्तर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का जो वायसराय था वो था लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय खेल प्रत्येक वर्ष कब मनाए जाते हैं? तो आपको बता दें भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस है प्रत्येक वर्ष उनतीस अगस्त को मनाए जाते हैं। इंटरनेशनल जो आपका खेल दिवस है वो आप लोगों का हर वर्ष उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन जो है पानी में घुलनशील होता है? तो आपको बता दें विटामिन सी जो होता है ये पानी में घुलनशील विटामिन होता है। तो विटामिन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पानी में घुलनशील विटामिन होता है सी, विटामिन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भिलाई इस्पात संयंत्र किस देश की सहायता से स्थापित किया गया? तो आपको बता दें रूस इसका सही उत्तर हो जाएगा। भिलाई इस्पात संयंत्र जो है रूस देश की सहायता से स्थापित किया गया, रूस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्वेश्वरैया आयरन एवं स्टील लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? तो भद्रावती कर्नाटक इसका राइट आंसर था, भद्रावती कर्नाटक में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत में अभियंता दिवस यानी कि इंजीनियर्स डे कब मनाया जाता है? तो हर वर्ष पंद्रह सितंबर को जो है इंजीनियर्स डे मनाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा हर वर्ष पंद्रह सितंबर को जो है भारत में अभियंता दिवस यानी कि इंजीनियर्स डे मनाया जाता है। भारत की सिलिकॉन वैली किस शहर को कहा जाता है? तो बेंगलुरु को जो है भारत की सिलिकॉन वैली के नाम से जानते हैं। बेंगलुरु इसका राइट आंसर हो जाएगा, भारत की सिलिकॉन वैली के नाम से बेंगलुरु को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, थारू जनजाति का मूल निवास स्थान कहाँ है? तो आपको बता दें थारू जनजाति है ये आप लोगों की उत्तराखंड राज्य से संबंधित है। थारू जनजाति का मूल निवास स्थान जो है उत्तराखंड राज्य से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, किस जनजाति के लोग दीपावली त्यौहार को शोक के त्यौहार के रूप में मनाते हैं? तो आपको बता दें थारू जनजाति के जो लोग होते हैं ये दीपावली त्यौहार को शोक के त्यौहार के रूप में मनाते हैं। थारू जनजाति इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के बाद विकसित किया गया पहला पत्तन कौन सा था? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर था कांडाला। कांडाला इसका राइट आंसर था। स्वतंत्रता के बाद विकसित किया गया पहला पत्तन जो था वो कांडाला पत्तन था। कांडाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कांडाला पत्तन कहाँ पर स्थित है? तो आपको बता दें कच्छ की खाड़ी गुजरात इसका सही उत्तर हो जाएगा। कांडाला पत्तन जो है आपका कच्छ की खाड़ी गुजरात में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, टिहरी बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो आपको बता दें भागीरथी नदी इसका सही उत्तर हो जाएगा। टिहरी बांध का निर्माण जो है ये भागीरथी नदी पर किया गया है। भागीरथी नदी इसका सही उत्तर हो जाएगा। इंदिरा गांधी नहर को किन नदियों से पानी मिलता है? तो आपको बता दें सतलज नदी इसका सही उत्तर हो जाएगा। इंदिरा गांधी नहर को जो है सतलज नदी से पानी मिलता है। सतलज नदी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो आपको बता दें कृष्णा नदी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नागार्जुन सागर बांध जो है आपका कृष्णा नदी पर स्थित है। कृष्णा नदी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, सरदार सरोवर बांध जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो आपको बता दें नर्मदा नदी इसका राइट आंसर है। सरदार सरोवर बांध जो है ये आपका नर्मदा नदी पर स्थित है, नर्मदा नदी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सलाल जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो आपको बता दें सलाल जल विद्युत परियोजना जो है ये आपकी जम्मू कश्मीर चेनाब नदी में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मुल्ला पेरियर बांध का झगड़ा किन दो राज्यों के मध्य में है? तो आपको बता दें तमिलनाडु और केरल। तमिलनाडु और केरल के बीच में जो है मुल्ला पेरियर बांध का झगड़ा इन्हीं दोनों राज्यों के बीच में है। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किशन गंगा परियोजना भारत तथा किस देश के बीच में मुख्य विवाद का कारण बनी हुई है? तो आपको बता दें किशन गंगा योजना जो है परियोजना भारत और पाकिस्तान देश के बीच में मुख्य विवाद का कारण बनी हुई है। तो सही उत्तर पाकिस्तान था। कौन सा समुद्र पत्तन राउरकेला स्टील संयंत्र के सबसे निकट है? तो बता दें पारादीप समुद्र पत्तन जो है राउरकेला स्टील संयंत्र के सबसे नज़दीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार से क्वेश्चन था x plus one upon x बराबर दिया था पाँच, तो x cube plus one upon x cube का मान ज्ञात करना था, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को फार्मूला कौन सा लगाना था, x plus one upon x का होल क्यूब बराबर में होता है x cube plus y cube plus three a b और ब्रैकेट में ए प्लस बी। तो एक्स क्यूब यानी कि एक्स का क्यूब, वाई क्यूब यानी कि वन अपॉन एक्स का cube plus three a b यानी कि थ्री ए चला था आपका एक्स, बी चला था वन अपॉन एक्स और ब्रैकेट में ए प्लस बी यानी कि x plus one upon x, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग जैसा कि मान जानते हैं x plus one upon x का मान पाँच चला था, तो पाँच का क्यूब यानी कि पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच पचम पच्चीस बना एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस ये आ गया। और x cube plus one upon x cube इसका मान हमको निकालना था, तो हम लोग इसको मान लेते हैं एक्स, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे एक्स से एक्स कैंसिल हो जाता है और ये आपका पाँच मान दिया था, पाँच से पंद्रह, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बना समीकरण, एक सौ पच्चीस बराबर में एक्स प्लस पंद्रह, पंद्रह इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, एक सौ पच्चीस में पंद्रह माइनस करेंगे वन वन जीरो आ जाएगा, ठीक है। एक्स का मान एक सौ दस आ जाएगा, यानी कि x cube plus one upon x cube x cube बराबर आपका वन वन जीरो आ जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसी प्रकार से एक और क्वेश्चन था x y z, x y z किसी काम को क्रमशः दो, चार और आठ दिनों में कर सकते हैं, तो तीनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में करेंगे? तो दोस्तों इस प्रकार के सवालों को करने का तरीका, सबसे पहले तीनों का जो काम दिया गया है उसको आप लोग एलसीएम उसका निकाल लें और वही टोटल वर्क मान के अपने सवाल को आगे बढ़ाएं। तो दो चार आठ का तो एलसीएम हो जाएगा वो आपका आठ हो जाएगा, ठीक है। जब आठ करेंगे तो अब एक दिन में कार्य क्षमता एक्स की, वाई की और जेड की, यानी कि एक दिन में एक्स कितना काम करेगा, एक दिन में वाई कितना काम करेगा और एक दिन में जेड कितना काम करेगा, ये निकालते हैं। तो दो चुकू आठ यानी कि एक दिन में एक्स जो है चार काम करेगा, एक दिन में वाई जो है दो काम करेगा और एक दिन में जेड जो है ये एक काम करेगा। और टोटल हमें आठ काम करना है और एक दिन में जो टोटल काम होगा वो होगा चार दो छः एक सात। तो यहाँ पे आप लोग जैसा कि जानते हैं सात का आठ का भाग हम लोग सात से देंगे तो यहाँ पे सात एकम सात, ठीक है। एक शेषफल बचेगा, शेषफल जो भी होता है उसको ऊपर लिखते हैं और जो आप लोग चार तीन सात या आया तीन नीचे करेंगे और एक यहाँ पे आया, यानी कि एक सही एक बटे सात दिन में एक्स वाई और जेड तीनों मिलकर उस काम को समाप्त कर लेंगे। सही उत्तर हो जाएगा एक सही एक बटे सात दिन में एक्स वाई और जेड तीनों मिलकर उस काम को समाप्त कर लेंगे। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भारत के पूर्वी तट पर स्थित पत्तन कौन सा है? तो बता दें आपको पारादीप और हल्दिया जो है ये पूर्वी तट पर स्थित है। कोलकाता बंदरगाह किस प्रकार के बंदरगाह का उदाहरण है? तो आपको बता दें नदी बंदरगाह का उदाहरण है। कोलकाता बंदरगाह जो है नदी बंदरगाह का एक काफ़ी प्रमुख उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ पर स्थित है? तो आपको बता दें पेरम्बूर चेन्नई। पेरम्बूर चेन्नई इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो है आपका पेरम्बूर चेन्नई में स्थित है। अगला क्वेश्चन है भारत का सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो आपको बता दें बिहार इसका सही उत्तर था। भारत का सबसे घनी आबादी वाला जो राज्य है वो बिहार है। बिहार इसका राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा बिहार। अगला क्वेश्चन है भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर जो है किस वर्ष दर्ज की गई थी? 1911 से लेकर 1921 इसका सही उत्तर था। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी इसका राइट आंसर था।